नमस्कार मित्रों, आज मैं आपके लिए धनतेरस के बारे में कुछ अहम जानकारी बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो लक्ष्मी माता की और धन्वंतरी भगवान की जय हो, क्योंकि धनतेरस के ये देवता माने जाते हैं। धनतेरस के दिन कुछ ना कुछ खरीदने का प्रावधान है, क्योंकि जो भी हम धनतेरस के दिन खरीदते हैं उसमें तेरह गुना हमारे यहाँ बढ़ोतरी होती है और घर में लक्ष्मी माता प्रसन्न हो जाती हैं। धन्वंतरी भगवान को आयुर्वेद का जन्मदाता माना जाता है। आप मेरी वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, तभी आपको समझ में आ पाएगा। मित्रों, इस बार 2023 में 10 नवंबर को धनतेरस है और धनतेरस में कुछ ना कुछ ज़रूर खरीदने का प्रावधान है, जिसमें हम सोने के सिक्के या सोने का रुपया या फिर चांदी का सिक्का या रुपया या बर्तन कुछ भी खरीद कर लाते हैं और ये बहुत ही शुभ माना जाता है। ये लक्ष्मी माता के आगे रखा जाता है और जहाँ हमारी सोरती बनाई जाती है वहीं पर खीर भरकर रखा जाता है। तो ये आपको ज़रूर से लाना है और ये बहुत ही शुभ माना जाता है। तो मैं वीडियो में आपको ये बताने वाली हूँ कि आप ये दो रुपये की चीज़ क्या लाएं जो धनतेरस में लक्ष्मी माँ प्रसन्न हो जाए और पैसा ही पैसा बरसे, तो वो चीज़ कौन सी है ये मैं वीडियो में आगे बताऊंगी। धनतेरस के दिन झाड़ू लाने का भी प्रावधान है, क्योंकि झाड़ू को भी लक्ष्मी समझा जाता है और ये सफाई का काम करती है। क्योंकि धनतेरस के दिन खरीदना सबसे शुभ माना जाता है, क्योंकि उसमें तेरह गुना बढ़ोतरी होती है और यदि आप वाहन खरीदते हैं तो उसमें भी आपको बहुत ही लाभ होगा। और पान का पत्ता जो होता है वो लक्ष्मी माँ को अवश्य चढ़ाएं और कमल का पुष्प तो आप माता को ज़रूर से ही चढ़ाएं, क्योंकि माता कमल को देखकर बहुत ही प्रसन्न हो जाती हैं और माता को मनाया जा सकता है, जिससे हमारे घर में धन की बरसात होगी। और पांच कमल कट्टे बाजार से खरीद कर लाइएगा, यही वो चीज़ है जिसे मैं बताने वाली थी। तो ये पांच कमल कट्टे माता लक्ष्मी को चढ़ाकर प्रार्थना कीजिए कि माता लक्ष्मी हमारे घर में धन की बरसात करें, माता हमसे प्रसन्न हो जाएंगी और हमारे घर में धन की बरसात करेंगी। क्योंकि धनतेरस के दिन जो भी चीज़ हमें मिलती है उसमें हमारे तेरह गुना की बढ़ोतरी होती है, तो इसलिए धनतेरस पर माता लक्ष्मी को पांच कमल कट्टे ज़रूर से चढ़ाइएगा और माता लक्ष्मी के आगे दिया भी ज़रूर से जलाइएगा सरसों के तेल का, और उसमें लंबी बत्ती डालनी है, क्योंकि माता लक्ष्मी के आगे लंबी बत्ती वाला दिया ही जलाया जाता है, खड़ी वाली बत्ती ना जलाएं, तो इससे माता जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। और पूजा में हमें पान वगैरह ये बहुत सारी सामग्री हमें रखनी है। आपने यदि मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा और मुझे कमेंट करके जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखिएगा।
और आप कमलगट्टे की माला भी ला सकते हैं, क्योंकि उससे माता लक्ष्मी का जप करना बहुत ही लाभदायक होता है, क्योंकि माता लक्ष्मी कमलगट्टों से प्रसन्न हो जाती हैं और धन का घड़ा भर देती हैं। तो इसलिए आप कमलगट्टा, पाँच तो कमलगट्टे ज़रूर से अर्पित कीजिएगा और धन्वंतरी भगवान से भी आप प्रार्थना कीजिएगा कि वो हमें पूरी साल निरोगी रखें और हमारे घर में धन की बरसात करें। क्योंकि माता लक्ष्मी से इस समय प्रार्थना करना बहुत ही शुभ है, क्योंकि इस समय सारी शक्तियाँ काम करती हैं और हमारी जो प्रार्थना होती है उसे माँ लक्ष्मी और धन्वंतरी भगवान ज़रूर सुनते हैं और हमें निरोगी काया और धन दौलत भरा जीवन देते हैं। और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप पाँच कौड़ी और पाँच गोमती चक्र भी लेकर आए, क्योंकि कौड़ी माता लक्ष्मी से उत्पन्न हुई है और गोमती चक्र भगवान विष्णु से उत्पन्न हुए हैं। क्योंकि जहाँ गोमती चक्र होते हैं वहाँ माता लक्ष्मी दौड़ी चली आती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में।